हेलो दोस्तों कि आपको पता है कि महा छट पर्व क्यों मनाया जाता है आज हम आपको बताने वाले हैं कि महा छट पर्व क्यों मनाया जाता है लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो आप हमारे यूट्टिब चैनल को सब्सक्राइब करें और पहला आइकन को जरूर दबाए ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप हमारी वीडियो देख सकें और अब हम आपको बताते हैं कि छट कर्ण क्यों बनाया जाता है दरसल जब भगवान कर्ण हुआ करते थे भाहा भारत में पांडव सारे राजपाट जुआ में हार गया था तो वो द्रोपती से कहे थे कि आप भी छट परव कीजिए और छट परव करने के बाद उसे सारा राजपाट मिल गया था इसी कारण से तभी से ही हमारा रितिरिवाद चला आ रहा है कि महाचाट उपर क्यों मनाया जा रहा है अब आपको पता हो गया होगा कि महाचाट उपर क्यों मनाया जाता है अगर आपको नहीं पता था तो हमारे वीडियो के मादेम से अगर पता चला है आप हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और वीडियो को सेर करें ताकि आने वाली वीडियो सबसे पड़े आप देख सकें और इस तरह का वीडियो आप सेर करेंगे तो आप क्या और भी रिलेटिव को पता होगा कि ऐसे चैनल को